जै गुरुजी संगजी गुरुजी टूड़े ब्लेसिंग्स चैनल पर आपका स्वागत है अगर आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को शेर करें सबस्क्राइब करें और साथ में लगें बेल आइकान के बटन को प्रेस करके और पर क्लिक कर दें ताकि डेली अप्लोड होने वा अपना सत्संग अप्लोड करवाना चाहते हैं पूरी दुनिया की संगत के साथ अपना सत्संग शेयर करना चाहते हैं तो संगजी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखे हैं हमारे वाटसप नंबर और हमारे मोबाइल नंबर पर हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं या अपना सत्संग वाइस मेसेज के रूप में रिकॉर्ड करके, हमारे वाटसब नमबर पर हमें भेज सकते हैं, ताके हम गुरु जी किस प्यारे से चैनल पर आपका सत्संग अप्लोड कर सकें, जै गुरु जी संगजी, आज का सत्संग जो है, बहुत खूबसूरत सत्संग है, बहुत परा सत्संग है, संगजी हमारी लाइफ में जब गुरु जी हमें अपने साथ जोड़ लेते हैं, तो हमारी लाइफ में हर पल, हर एक्शन कहां, कहां पर गुरु जी की ब्लेसिंग्स आ जाती हैं, और लाइफ में संगसी और जैंब कई बाहर क्या होता है संगर जी एक गुरु जी की एक blessing हमारे पूरा जीवन बदल के रख देती है और यह होता ही है हाँ एक भी Guruji कोई सी भी blessing मेले मालिक की पूरा की पूरा जीवन बदल देती है ऐसे आज का संगा जी कि कैसे एक आंटी के जीवन में गुरुजी की एक ब्लेसिंग ने उनके जीवन की दिशा और दशा दोनों बदल दी गुरुजी की एक ही ब्लेसिंग ने संगा जी सूरत की बहुत फेमस आर्जे हैं मोनिका अंटी उन्होंने ये हमारे साथ अपना संग शेयर किया चलिए संग स्टार्ट करते हैं जै गुरुजी जै गुरुजी शुकराना गुरुजी आपका लाइफ में आने का बहुत बहुत शुकराना और नारंग अंकल आपका भी बहुत बहुत थांक यू कि आपने ये प्लैटफॉर्म हमें दिया जहां हम अपनी फिलिंग्स शेयर कर सकते हैं तो ये बात है कुछ 2016 की ये मेरी लाइफ का सबसे बड़ा मेरिकल था एक्चली गुरुजी से तो हम 2011 से अलमूस्ट जुड़े हुए हैं लेकिन ये मेरिकल शायद मुझे लगता है कि मेरे लिए एक टर्निंग पॉइंट था तो हुआ ऐसा कि मैं जलंदर में रहती थी और मेरे शोल्डर में काफी पेन था और मेरे फादर आर्मी में है तो हम मिलिटरी हॉस्पिटल जाय करते थे तो वहां पर एक कर्णल थे जिनके अंडा मेरा ट्रीटमेंट होने वाला था तो हम दो काफी टेंस हो गए बिकस मेरे मदर जो थे वो कहते हैं कि हमने तू कभी तुम्हें बच्पन से चोट नहीं लगने दी कहीं बॉड़ी पर कोई माक नहीं आने दिया है कि माक तुम बेटी हो कल को तुम्हें दूसरे घर जाना है और उस तरीके के थौट्स जो है वो मेरी फैमिली में चलते रहते हैं तो उनके दिमाद में भी थौट्ट था सु डॉक्टर ने हमें साथ में ये भी बोला कि देखो मेरा ट्रांसर हो रहाए डेली तो आप एक काम करना आप भी डेली ही आजाना आपने ट्रीकमेंट के लिए मैं आपको शिफ्ट कर गया में बोला ओकळ नोटो कर ढेंगिया और हमें चर्ज़री के लिए भी डेली बु तो वो हमें हॉस्पिटलाइज कर लेंगे तो सेकेंड ए थर्ड दे सर्जरी हो जाएगे इसलिए हम दो दिन चाहिद रिस्ट की जरुरत होगी और फिर हम वापस आजाएगे तो हमने पांच दिन का ट्रिप जो था न वह प्रॉपरली प्लान कर लिया सब कुछ जो हमें लगा पहले वो और टेंट करते हैं so we said okay we were very happy कि चलो सचसंगा टेंट करने भी यहाँ पर हमें मिल गया so हमने सचसंगा टेंट करा और next morning we went to the doctor और उन्होंने बोला कि आपके कुछ scan वगेरा दुबारा होंगे और कुछ medicines हैं जो आपको चाहिए सर्जरी से पहले यह दो दिन आप खाओ और थर्ड डे आप सर्जरी के लिए आजाओ हमने बोला okay हमने medicines लिये स्कैन करवाई और वापस आगया हम घर पे घर पे आए और उसी दिन मेरे मतलब जो मासी की daughter-in-law है उन्होंने हमें बोला शुची भावी उनका नाम है आज बड़े मंदर चलते हैं हमने प्लान किया हुआ है we said okay चालो तो हमें बड़े मंदर लेके चले गए हम वहाँ दर्शन करके आए और next day फिर उनकी लेन में कोई सत्संग थे एक या दो सत्संग थे हमने वहाँ उसके बाद finally the day came जसका हमें इंतजार बिल्कुल नहीं था so surgery के लिए वेंट to the doctor we went there और वहाँ जाके हम उनके पास बैठे and उन्होंने मुझे देखा and he smiled and he said के अच्छा मॉनिका एक मैं बात बताता हूं कि you don't need a surgery I said you don't need a surgery मतलब क्या क्या मैं समझी नहीं he said अभी pain है कुछ आम में बाजू को उपर करो नीचे करो and he started doing this I said no he said कि scan में भी कुछ problem रहा होगा पहले क्योंकि रसॉली जैसा कुछ आया नहीं है scan में तो I said sir वो भी आपके अंडर ही हुआ था जल अंडर में यह भी आपके अंडर ही हुआ है डेली में so he said कि वही तो मैं बोल रहा हूं कि कुछ problem रहा होगा otherwise यह कुछ है नहीं things are normal and you'll be fine don't worry जो भी ओका थोड़ा बत physiotherapy ले ले लेना अगर दुबारा कुछ problem होता है तो otherwise you are completely fine and I was like यह तो कैसे हो गया because मैं तो इतने जादा पेन में थी और उस टेम तो हमें डॉक्टर ने इतना डरा दिया था कि यह तो कल को चलके cancer बन सकता है आपको इसे निकलवाना ज़रूरी है this and that और काफी मैं relax हो गई और हम हस्ते हस्ते घर आए अचली जब हम वापस आए और सुझे यह कैसे हो सकता है मतलब और मेरे मतलब वहाँ पर गुरूजी का स्वरूप था मासी गर पर and I was like जब मैंने उनको देखा तो फिर मैंने गड़ा नहीं यह हो सकता है यह तो कोई और नह आदेव तो कुछ भी कर सकते हैं सो मुझे बहुत ही blessed सी feeling आई और मुझे लगा कि वाह शुकराना जितना शुकराना करूंग वो कम है और करोड करोड शुकराना अनंतम शुकराना गुरूजी आप रोज कैसे मतलब हर संगत के साथ इतनी positivity दिखाते हो इतनी positive positive चीजे कर जा और हम सोचते हैं हाई गुरूजी ने यहां कहीं पर कोई जम्मू में रह रहा है गुरूजी ने उसका भला कर रहा है कोई दिल्ली में रहा है कोई कश्मीर में रहा है कोई कन्या कुमारी में रहा है कहां कहां भला करने जा रहे हो कहां देशों वे देशों में भला कर रहे ह दुनिया का इसीले महादेवो आनंतम शुक्राना गुरुजी आनंतम शुक्राना